जोहार मैं नूर्थ हिटली में रहता हूँ यहां की स्थिती बेहत खराब है और यही वह छेतर है जहां कोरोना महमारी का प्रकोप सबसे ज़्यादा फैला हुआ है बंदी के कारण लोग घर से नहीं निकल रहे हैं बहुत कम लोग है मैं आपको जराशा इस रोड का नजारा दिखा दूँ शड़कें सुलिसान पड़ी हैं बहुत कम गाणियों का आना जाना हो रहा है कुछ दूर तक मैं आप लोगों को दिखाने के कोशिस करता हूँ जूम करता हूँ लोग बहुत कम लोग यहां पर घूम रहे हैं और मैं आपको बता दूँ कि इटली की चिकिसा ब्यवस्था अपनी बहतरीन सुविधाओं के लिए दुनिया में दूसरा स्थान रखता है हर नागरिक को जन से लेकर मरंता की फ्री मेडिकल सर्विस मिलती है चिकप दवा सब कुछ फ्री है सारे होस्पिटल्स सुविधायोक्त है आधुनिक्तम मशीने लगी हुई है इसके बावजूद हाज इटली का स्वास्यतंत्र बेबस नजर आ रहा है आखिर क्यों क्योंकि महामारी के कारण अस्पतालों की छमता से कई गुना ज्यादा मरीजों की संख्या बढ़ गई है जिने संभालना सरकार डोक्टर्स नर्स मतलब स्वास्त करनियों के लिए काफी मुश्किल होता चला जा रहा है देश गंभिर आपकाल से गुजर रहा ह अब तक चार हजार से अधिक लोगों की मौते हो चुकी है पांच हजार से अधिक लोग ठिक भी हो गए हैं लेकिन चालिस हजार के करेब लोग संक्रमी थै जिनका इलाज बिभीनस पतालों में चल रहा है जब तक महामारे अपनी चोटी चरम तक न पहुँचे संख्या में बढ़ोतरी होती रहेगी जो काफी भयावा है मैं आप लोगों से घुजारिस करना चाहता हूँ कि आप लोग इस महामारे को हलके में न ले आप लापरवाही न बरते संक्रमन को रोकने का सबसे बड़ा उपाय है अपने अपने घरों में रहना अनावश्यक बाहर न निकल और विशेश कर डबलू एचो विश्वस्वास्य संगठन के दिशा निर्देशों का गंभिरता पुर्वक पालन करे बिल्कुल अरजिंट काम के लिए ही बाहर निकले लेकिन एक मीटर की दूरी बनाए रखे हम लोगों को हर बात में भीड लगाने की आदत है जो अभी के लिए बेहत खतरमाख होगा यदि स्कूल कॉलेज की छूटी कर दी गई हो तो कृप्या आप लोग अपने घर पर हैं याद है जब यहां सार्वजनिक और शेक्षनिक संस्थानों की बंदी की घोशना हुई लोग खुशी से जूम उठे जाता तर लोग टूर पार्टी होल लापरवाह के कारण हजारों लोग संक्रमित हो गये संक्रमन के शुरुवाती दिनों में खुद मरीजों को इसका पता तो नहीं चला लेकिन जब बिमारे के पुश्टी हुई तब तक वाइरस काफी लोगों को अपनी चपेट मिले चुका था जिसका खाम्याजा आज भू उसरे अस्थान की शवदा भटियों पर उनके दहन के लिए ले जाया जा रहा है ये भटियां 24 घंटे काम कर रही है एक के पीछे एक लाशों को जलाया जा रहा है लोग लिपट कर रो नहीं सकते एक साथ जमा नहीं हो सकते अंतिम संसकार का सामुईक अनुस्थान में जी रहा हूं इसलिए मैं आगरह कर रहा हूं प्लीज प्लीज घर पर रहें जय जारखंड जय हिंद जय भारत